तो सुरू शही शुरू करते हैं। बात है आज देश के सबसे बड़े एक बार द्यनिक भाशकर में छपे हुए संपादिकिये पेज के एक लेख की। यह लेख बहुत चर्चित और बहुत ज्यादा बार बार छपने वाले एक लेखक वेद प्रताप वैडिक जी ने लिखा है और आप में से कई लोगों ने इसको पढ़ा होगा। जो भी हमारे मित्र जुड़े हैं कि काफी बड़ी सिंख्या में लोग अलड़ी जुड़ गये हैं तो कोई एक व्यक्ति में जे सिर्फ इतना कंफर्म कर दे कि आवाज आपको साफ साफ सुनाई दे रही है तो मैंने ये कहा कि बात शुरू से ही शुरू करते हैं और दच्छिन जो विचार का छेत्र है जिसको दच्छिन पंत कहते हैं वहां से उस धारा का एक लेखक है वेद प्रताप वैदिक और उन्होंने एक लेख लिखा है जिस लेख का सिर्षक है जन गणमना में जाती नहीं जरूरत पूछी जाए तभी पिछुडों का हित होगा टाइटल मैं रिपीट कर रहा हूँ लेखक का नाम वेद प्रताप वैदिक अख़बार का नाम दैनिक भाषकर आज भारत में ज्यादातर राज्यों में इसको संपादी किये पेज़ पर इस लेख को पढ़ा गया होगा क्योंकि दैनिक भाषकर का ये दावा है और एक हद तक ये सच भी है कि वो देश का सबसे बड़ा अख़बार है 43 लाख कॉपी छपती है उस अख़बार की और अख़बार का क्लेम है और IRS के सरवे भी बताता है कि 6 करोड के आसपास लोग उसको हर दिन पढ़ते हैं और संपात कियों पेज पर है तो हर जगह ये पन्ना छपता है ये ऐसा नहीं है कि एक जगह छपेगा दूसरी जगह नहीं छपेगा तो शिर्शक जो है उस लेख का वो है जंडगंडा में जाती नहीं जरूरत पूछी जाए तभी पिछणों का हित होगा पहली नजर में ये लगता है कि लेखक पिछणों का हित चाहता है और इसके लिए प्रिस्क्रिप्शन दे रहा है कि किस तरह से पिछणों का भला होगा अब मैं इस लेखके एक एक तरह से जैसे आर्कियोलोजी में होती है ना कि कोई कुछ मिला उसमें से थोड़ी सी रेथ हटाते हैं फिर नीचे कुछ मिलता है फिर कुछ हटाते हैं फिर कुछ एक मिलता है जैसे कि मोहंजोदरों में एक बहुत स्थूप मिला था जिसको कि व गए तो बिल्डिंग्स मिली फिर एक लेयर हटाया तो इसनानागार आया फिर नीचे और हटाया तो अनाज रखने का गुदाम मिला जहां पुराने के हुंके दाने मिले मतलब यह इस तरह से जो आर्केलोजी के तर तौर से एक एक लेयर आप हटाते चलते हैं नीचे आपका आपकी दुनिया खुलती चली जाती जिस तरह से आपका मोहन जोदोड़ की खुदाई हुई थे या इवें धौला विरा की खुदाई हुई थे कि स्टूब जैसा कुछ मिलता है और उसके नीचे आप खोजते हैं तो आपको शब्वेता मिलती है खैर तो इस आर्टिकल को ह यह करने से पिछणों का भला होगा तो यह पुरा लेख है इसमें मैं जो एक और मिथट अपना रहा हूं कि जो उनका विचार पक्षा इस लेख में जो उनकी ओपीनियन है जो राय है कि जाती जन्गंधा नहीं होनी चाहिए इस पर मैं बात नहीं करूंगा कि होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए बिद प्रता प्यादिक एक लेखक हैं और लेखक के नाते उनको यह opinion रखने का अधिकार है कि रखने का उनको पूरा अधिकार है किसी विवक्ति को लोगतंत्र में अधिकार मिलना चाहिए मैं यहाँ पर उन opinions की बात नहीं कर रहा हूं ना उसका counter opinion दे रहा हूं इसके लिए मैं पहले आप से बात कर चुका हूं की जाती ज़्य अनगनना पर मेरी क्या रहा है वो आप जानते हैं वेद्पताफवैदिक की क्या रहा है वो आप जानते हैं वो खिलाफ हैं यहां तक मुझे कोई अत्राज नहीं, यहां तक मुझे कोई आपत्ती नहीं, समस्या यह है कि इस बात को साबित करने के लिए वेत्ताफवेदिक जो तरीका अपनाते हैं, वो नहायत मुर्खतापुर्ण, बेवकुफी भरा और एक एबसर्डिटी की हद तक जाता हुआ उनक उनकी तरक पद्दती है, यहां पर ज्यादा समस्या खड़ी होती है, क्योंकि भारत में अखवारों में चपे हुए शब्द को सत्य मान लेने की बहुत परमपरा है, तो लोग उसको एक रेफरेंस पॉइंट के तोर पर लेते हैं कि अखवार में चपा है, जूट कैसे हो सक आ हम लोग की ट्रैनिंग लुसके की चीज़ अगर डिस्पीूटेद है कुई इसन कोई की कॉई कोई कोई कान्टेस्टेशन आ forward our argument so this is how we are so यह जो पूरा मामला है कि जो जन्गन्ना का प्रश्ण है इस पर उनकी अपनी राय है कोई दिक्कत नहीं लेकिन जिस तरीके से उन्हों ने रखा है इस पर मैं बात कर रहा हूं और उनके इस लेख के साथ factual गलतियों की और आपका ध्यान अकरिष्ट करने की कोशि क्लेम भी करते हैं को किसी पद्वे हैं वो संस्थावनों ने खुद बनाई है जिसके वो अज्यक्ष है यह उनका मतलब यह उनकी महानता है पहली गलती जो वो फैक्च्वली गलती करते हैं थोड़ा से एक और चीज में बता दूं कि वेद्पता प्यदी पहुत मैंवादी हैं मतलब की सारी चीजों के सेंटर में मैं मैंने यह किया मैंने यह करा दिया मैंने पॉलिसी बदलवा दी मैंने इसको बोल दिया यह मैं जो है यह उनका उनका एक सेंट्रल थीम है उनके सारे लेक में अगर आप देखेंगे तो इसमें भी जैसे वो कहते हैं कि जाती के जनगन्ना का प्रश्ण इस समय हम इस लिए रिसकस कर रहे हैं क्योंकि नितिश्कमार ने उठाया है लेकिन दस साल पहले जब जनगन्ना हो रही थी तब यह यहां पर उनका अहंकार देखिए कि मैंने सोनिया गांधी से कहके जाती जनगन्ना के आंकडे रुखवा दिये अब देखिए से फेक्चुल गलती क्या है 2011 से भारत में कास्ट सेंसस एक सुरू हुआ सोश्यो एकोनोमी कास्ट सेंसस 2011 SECC 2011 आप लोग जनरल नॉलेज की कि किताब में पढ़ते होंगे आप लोगों को जनरल नॉलेज की किताब से यह भी पता है कि वह जन्गन्ना 2016 में खतम हुई 2016 में जो जन्गन्ना खतम हुई उसके बारे में वेद प्रताप है दी कि क्लेम करते हैं कि हमने सुनिया गांधी से कहके इस जन्गन्ना को रुखवा दिया पहला तो आप अगर देख रहे हैं इस से माख़वार का पन्ना तो आप देख सकते हैं कि एक तो मेजर गल्ती उन्होंने एक मिस इन्फॉर्मेशन या फेक न्यूज उन्होंने फैलाई सुनिया गांधी ने रोख दिया जी मेरे कहने पर मेरे कहने पर यह बहुत इंपॉर्डेंट है अगले पैरग्राफ में कहते हैं कि जब यह जन्गन्ना वगरा हो रही थी तो नरेंद्र मोदी गुजरात के मुख्यमंत्री थे वो जाती जन्गन्ना के खिलाफ थे और वो ज कर रहे हैं 2016 में जो आंकड़े रोके गए जाहिर है कि वो काम नरेंद्र मोदी ही कर सकते थे सोनिया गांधी इस काम को नहीं करने की स्थिती में नहीं थी वो पोजिशन ही नहीं थी मतलब विपक्ष और सोनिया गांधी की जो अभी स्थिती है उसमें वो कोई फैसला करवा इस सरकार से यह पॉसबल नहीं है तो एक तो बड़ी गलती यह है यहां पर मैं थोड़ा सा रोकता हूं और करता हूं क्योंकि अल्रेडी काफी लोग इसको देख रहे हैं तो मेरा एक रिक्वेस्ट है कि जो संभव है वो इसको एक बास शेयर कर लें अगर आपके लिए और कुछ कर सकते थे तो जाहिर है कि आपके मित्रों के लिए भी यह वीडियो इंपॉर्टेंट होगा तभी आप इतना कीमती समय लगा रहे हैं यहां के बाद से वह सुनिया गांधी को मैंने बोल दिया नरेंद मोधी को कहके हमने रुकवा दिया जाती जन गणना क्या करे अब आगे बढ़ते हैं और वो कहते हैं अब बताते हैं कि अंग्रेजों ने जाती जन गणना सुरू कराए थी क्यों क्योंकि 1857 हो गया था और इससे वो डरे हुए थे बड़ी एकता बन गई थी भारती समाज में और इसकी वज़यसे 1861 में उन्होंने जाती जन गणना वो 1872 में जाके पूरी होती है अब ये विद्वान है जान पहचान है अब लेक छपवाने की नहीं में छमता है तो ये इनके हिसाब से 1861 में पहली जनगन्ना हो गई तो ये एक अचली बड़ी गलती उन्होंने यहां पर किये जो पहली जनगन्ना आप जानते हैं और भारत की पहली जनगन्ना के वेबसाइट पर भी जाके आप देख सकते हैं उन्होंने फर्स्ट में ही हिस्ट्री ऑफ सेंस चाप रखा है और उसमें यह कहा गया है कि जो अठारा सो चौंसट पैंसट में सुरू हुई और 1872 में खत्म हुई ये पहली जनगन्ना है जो बहुत लंबे पर अवर पर नहीं बोलता हुई मैं अमतवर पर दोधेशों की कौनमीक रिलेसन्स वगरा पर नहीं बोलता हुँ में तीन और चार विशे पूरे जिवन में सैक्ड़ों किताबें पढ़ कर मुझे लगता ये तीन चार विशे हैं जिसमें हमारा थोड़ा सा अध्यान है तो थोड़ी बहुत बात में रख सकता हूँ उसमें मैं बहुत हमेशा बोलता हूँ कि हो सकता है कि सत्य इसके परे भी है हो सकता है कि सत्य इसके ब्यॉण्ड भी है मैं जहां तक जानता हूँ, वहां तक मेरा सच इतना सा है, इसके ब्यांड भी सच हो सकता है, लेकिन विर्प्रताप वैदिक ज्यान तो वहीं से निकला हुआ है, सारे मतलब ज्यान के उसरोत हैं, तो वो कुछ भी कर सकते हैं, उनके हिसाब साथारा से एक सट्वें हो गए और संपात किये पेज पर बैठने के काबिल क्यों है, अगर वो ऐसी गलतिया नहीं पकड़ सकता है, या फिर ऐसा होगा कि विर्प्रताप वैदिक मालिक के परिचित हैं, उनका लेखाया जैसा है, वेशा चापना पड़ेगा, दोनों इस्तितिया हो सकते हैं, इसलिए मैं मतलब कैसी बात आप कर रहे हैं, मतलब दूनों में से एक ही तो रोक सकता है, किसी एक कालखंड में एक घटना हुई है, उसको दो वेक्ति मतलब कैसे कर सकता है, तो यह इस तरह के बहुत सारे सवाल है, जन गणना का वर्ष बगरा यह सब तो कोई भी चेक कर सकता है, पता नहीं, उन्होंने तो यह कह दिया, अब उन्होंने आगे लिखा, आगे की लाइन पढ़िए, अगर आपके सामने अफ़ार खुला हुए तो, कि 1831 की जन गणना के आधार पर हंटर रिपोर्ट आई, और इसके आधार पर 1905 में बंग बंग हो गया, अब इस एक संटेंस को में एक जन गणना हुई, उसके आधार पर एक हंटर रिपोर्ट आई, और 1905 में घटना हो गया, अब इस देखें से क्या क्या गलती है, हंटर रिपोर्ट जो है, वो आपको सिविल सर्विस के तैयारी करने वाले लोग और बाकी लोग आपको बता देंगे, कि ये एजुके का मॉडल क्या होगा भारत में, इसके बारे में रिपोर्ट है, हंटर रिपोर्ट को इनों ने बंग भंग और जन गनना दोनों से जोड़ दिया, क्योंकि वेद्पता पैदिक है, कुछ भी लिख देंगे, जो मन में लिख देंगे, और वो चप जाएगा, क्योंकि मितलब पता नहीं क्या गुण उसमें देखते हैं लोग, तो ये छप गया, अब ये, मतलब आप सुचिए कि अगर कोई विद्यार्थी भारवे की परिक्षा में ये लिखे, बंग भंग के कारण क्या है, कोई अगर क्वेश्चन आए, और ये लिखे कि हंटर रिपोर्ट की वज़े से हुआ, और हंटर रिपोर्ट की वज़े से हुआ, इसको लिखकर कोई पास हो सकता है, क्या परिक्षा में बताइए, आप में से कई सारे लोग, अभी समें लगब तीन सो लोग देख रहे हैं, उसमें से कुछ लोग, हिस्टरी के स्टुएंट या हिस्टरी के टी पास भी है, और इस बारे में मेरी किताब भी है, और मैंने इसको पढ़ा भी है, कम से कम दस वर्स से, उस एक विशह पर काम कर रहा हूँ, अगला परग्राफ, उन्हीं साल पुराने आकड़ों के अधार पर आरक्षन की गाड़ी चल रही है, यहां तक तो आप ठीकी कह रह यहां विरोध है, वो जाते जनगणना का विरोध कर रहे हैं, लेकिन यह कह रहा हैं कि 90 साल पुराने आखडों से आरक्षन की गाडी चल रही है, ऐसा कब तक चलता रहेगा, नहीं चलना चाहिए, बिलकुल, fair enough, you have valid point, so argue for, for car senses, how, why are you arguing, arguing against car senses in that, in that scenario, if there is, that is your point, anyways, अगला परग्राफ, बहुत दिल्चस्प यहाँ, पर आप थोड़ा सा ठाहरिये, अगर, मतलब, थोड ठंडा दिमाग कीजिए, और सुनी अगला sentence, मैंने क्या कह पाला sentence, उनिस्वे कतिस में जाती जनगना हुई, नब्बे साल पुराने आकडों से आरक्षन की गाड़ी चल रही है, ऐसा कब तक चलेगा, अगला sentence, गांधी और कॉंग्रेस के विरोध के कारण, उनिस्वे कतिस में जाती जनगना हुई, नब्बे साल पुराने आकडों से आरक्षन की गाड़ी चल रही है, ऐसा कब तक चलेगा, गांधी और कॉंग्रेस के विरोध के कारण, उनिस्वे कतिस में जाती जनगना नहीं हुई, और ये कह कई ओ आदमी, भारत के सबसे बड़े एकबार में, लिख कर निकल जाता है, मतलब अगर कोई स्टुडेंट इससे जनरल नौलेज सीखेगा, तो वो गैरेंटेड फेल होगा, उसको कोई ताकत उसको पास नहीं करा सकती, जनरल नौलेज का एक्जाम, जनरल नौलेज नहीं बिगाड़ी देगा आदमी, अब अगले पर अगर संविधान के मुताबिक 50% से ज्यादा जन्माधारी तारच्छन नहीं हो सकता, अब इस संटेंस पर आप गौर कीजिए, संविधान के मुताबिक, यह बहुत इंपोर्टेंट है, 50% से ज्यादा जन्माधारी तारच्छन नहीं हो सकता, यह एक संटेंस बहुत तरह से गलत ह क्योंकि एक तो सम्विधान में आप में से जातर लोगों ने सम्विधान को कम से कम एक बार तुपढ़ाई होगा कि सम्विधान में कोई अनुच्छे ऐसा नहीं है कोई अध्धाय ऐसा नहीं है जिसमा इस बात का जिक्र है कि आरक्षन कितना होना चाहिए जीजों नहीं कर दो नौकरीर स्थागार अच्छाuled कि किसमें जारी रहेगा इसकाहीं जिख्रण नहीं है बोल गया जो मनमे आया मतलब जो इसस मंध है जो Awak लिखना है हर मो quieren 그럼 है अब अब अगलत कि पहला तोको कि समिधान में न lingu दुसरा 50% का कोई कैप उस तरह से नहीं है क्योंकि आप सब लोग जानते हैं इस समय जितनी लोग सुन रहे हैं उनमें एक भी आदमी ऐसा नहीं है जो इस तथ्य को नहीं जानता है कि तमिल नाडू में 69 परसेंट रिजर्वेशन है अगर हमारे इस बात को सुनने वाले हर आदमी को पता है ऐसा कैसे हो सकता है कि वेद प्रताफ वैदिक को नहीं पता या तो नशे में रहे होंगे वह गांजाखा के लिख दियोंगे, दारूपी के लिख दियोंगे, नींद में लिख दियोंगे, कोई समझ्या हो सकती है, मुझे नहीं मालूम कि वह क्या समझ्या है, लेकिन जो एक दसवी बार्मी का हर विद्यार्थी जानता है, कि तमिलनाडू का अड़क्षन है, एक खास प्रोविजन था उसके लिए अमेंडमेंट हुआ और वहां पर 69 परसेंट रिजर्वेशन है या इवन वह नहीं भी जानता है यह तो जानता ही है कि कि EWS रिजर्वेशन के बाद कें सरकार के रिजर्वेशन का टोटल कॉंटम 59.5 परसेंट हो चुका हूं 69.5 परसेंट यह लिख रहे हैं कि संविधान करूंसार 50 परसेंट से ज्यादा आधारीत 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 है यह बात जो इस समय आप अपने घर में मौझूद 12-13 साल क एक बच्चे से पूछ लीजिए जिसका थोड़ा बहुत जनरल नौलेज ठीक है तो बता देगा कि EWS का आया था और इसकी वज़े से टोटल अरक्षन इतना हो गया है यह बात व्यादिक को नहीं पता है जो इसको चाप रहा है देनिक भासकर को संपादक को नहीं पता है ज इसकी वेबसाइट सबसे पाउरफुल वेबसाइट है सबसे ज़्यादा जिन वेबसाइट को देखा जाता है कितना कितनी रीच है कितनी पहुंच है इतनी पहुंच तक वो करोड़ों लोगों तक अपनी बात पहुंचा रहे हम अपनी बात सोसल मेडिया के जरिये कितने ल प्रचाइब देखिए उनकी पहुंच और उनकी ताकत देखिए जूट जूट की ताकत देखिए यह बहुत बड़ा दारा है मतलब आप सब लोग इसको शेयर कर दें आगे भी इसको शेयर हो जाए जैसे पिछला वीडियो साड़े चाहजार लोगों ने शेयर किया था तो इ आगे देखिए एक तो 50% आरक्षन वाली समविधान में के मुताबिक लिख रहे पर अगला आरक्षन से क्या फर्क पड़े जाएगा 5-700 नौक्रियों कहीं तो फर्क पड़ेगा 5-700 नौक्रियां इस देश में कें सरकार राज्य सरकार और स्थानिय निकाय जहां आरक्षन आ लागओ है कुल नोक्रियों की सिंख्या 1.88 लाग है कि 1% के हेड़ए फेर से से लाखो नौक्रियां इधर सुधर हो जाते हैं जब एक परसेंट आरक्षन बढ़ या घढ़ जाता है तो लाखो नौक्रिय एधर सुधर होती है 500-500-500 नौक्रियों का मामिला नहीं है 500-500 न कि पूरा मीडिल क्लास इस समय जो आपको दिख रहा है वह पूरा रिजर्वेशन से आया है मतलब लाखो नौक्रियों का मामला है बिद प्रतापयदिक फिर लिख रहे हैं कुछ हजार लोगों को जाति क्या अधार पर नौकरी मिल जाएगी, पहला तो जाति क्या अधार पर नहीं मिलेगी, उसके लिए सम्विधानी कुई अस्ताएं है, इसके मतलब कारण है, और दुसरा कुछ अजार, ये पहले लिख रहे हैं पांसा सो लोग, दूसरे संटेस में लिख रहे हैं कुछ अ जनगर्णा में जाती की जनगर्णा नहीं होनी चाहिए, और पिछलों का हितकिस में है, और कंक्लूड क्या करते हैं, अंतिम उनका निसकर्स क्या है, नोकरियों में जाती अधारत आरक्षन खत्म होना चाहिए, मतलब आप सोचिए कि ये आदमी कितना फ्रॉड है, कितना इ आज एक और आपको important बात बता रहा हूं, कि जाती जनगर्णा के खिलाफ लेखों के अब स्रिंखला सुरू हुए, यह हो सकता है कि पहला दूसरा है तिसरा लेखो, ऐसे कम से कम 100 के आसपास लेख आपके सर पर पठके जाएंगे अगले दो मेने के अंदर में, कम से कम आप स वहां सिर्फ जाती जनगर्णा के खिलाफ लेख चपेंगे, और जहां पर आप थोड़ा बहुत वेबसाइट, कुछ बहुजन चैनल्स वगरा में, जाती जनगर्णा के पक्स में छोटी मोटी बातचीत होगी, कितनी असमान लड़ाई है, मतलब समझे कि, मतलब पूरा डि इमान साफ कर सकते हैं, खुद भी इनमें से जातर जानकारियां आप 12 सरकार की वेबसाइट से चेक कर सकते हैं, जो इन्होंने फ्रॉड सब लिख रखा है, ये कोई मतलब इसमें से मेरे मतलब कम से कम मैं बहुत गारेंटी ले रहा हूं कि मेरे कोई मन की बात नहीं, इसमें कैसे हुआ, ये सारे रेफ्रेंसिस में आपको दे सकता हूं, बहराल मेरा आखरी निवेदन है कि इस समय भी जो 300 लोग से जादा लोग मुझे देख रहे हैं, वो कृपया इस वीडियो को अगर उपयोगी मानते हैं, तो कृपया शेर कर दें और उपयोगी नहीं मानते हैं, झाल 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